घर से भागकर शादी, 50 करोड़ का तलाक, मिस्टर परफेक्शनिस्ट की not so perfect love story. Aamir Khan Hindi cine जगत के ऐसे हीरो हैं जिनके साथ काम करने के लिए हर एक्टर बेकरार रहता है, मगर बहुत ही कम लोग इस बात को जानते हैं कि फिल्मों में डेब्यू से पहले ही आमिर रीना दत्ता को दिल दे बैठे थे। आमिर की दीवानगी इस हद तक बढ़ गई थी कि एक बार तो उन्होंने रीना को अपने खून से चिट्ठी तक लिख दी थी। आमिर के इस कदम के बाद रीना ने उन्हें ऐसा दोबारा ना करने के लिए भी कहा था। वो घर से भागकर शादी। आमिर और रीना का धर्म अलग था, जिसकी वजह से शादी में काफी दिक्कतें आई थीं। इन सभी दिक्कतों का सामना करते हुए आमिर और रीना ने साल 1986 में शादी कर ली थी। कहा जाता है कि आमिर और रीना ने अपनी शादी घर वालों से छुपा कर रखी। आमिर रीना की जब शादी हुई तब रीना स्टूडेंट थी। वो बाकायदा अपने घर से रहते हुए स्कूल जाती रही। आमिर अपनी फिल्म कयामत से कयामत तक की शूटिंग करते रहे। जब शादी का मामला खुला तो आमिर के परिवार वालों ने रीना को कबूल कर लिया। पति पत्नी और प्रीति जिंटा। शादी के कुछ साल बाद ही रीना और आमिर के बीच दरार की खबरें आनी शुरू हो गई। इस दरार की वजह प्रीति जिंटा को माना गया। आमिर और प्रीति जिंटा उस वक्त फिल्म दिल चाहता है में काम कर रहे थे। उसी दौरान दोनों के अफेयर के खूब चर्चे हुए। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक प्रीति जिंटा के चलते आमिर रीना से अलग रहने लगे। आमिर और रीना के बीच बात बढ़ती देख प्रीति घबरा गई और उन्होंने आमिर के साथ अपने अफेयर को नकार दिया। प्रीति नहीं तो किरण सही। प्रीति जिंटा के सफाई के बाद लगा कि आमिर और रीना के बीच सब ठीक हो गया है, लेकिन इसके कुछ वक्त बाद ही आमिर का नाम किरण राव के साथ जोड़ा जाने लगा। किरण के साथ आमिर ने अपने रिश्ते को छिपाया भी नहीं और उनसे शादी करने का फैसला भी कर लिया। रीना को आमिर के इस फैसले से गहरा धक्का पहुंचा, लेकिन वो चाहकर भी कुछ नहीं कर पाई और आखिर आमिर ने किरण राव के लिए रीना को तलाक दे दिया। किरण। ये बात तब की है जब आमिर खान फिल्म लगान में काम कर रहे थे और किरण राव उस फिल्म में असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर काम कर रही थीं। आमिर पहले से शादीशुदा थे, लेकिन किरण राव के चाम में वो ऐसे गिरफ्त में आए कि किरण के लिए वो अपनी बीवी को तलाक देने के लिए भी राजी हो गए। 50 करोड़ का तलाक। किरण की खातिर आमिर अपने प्यार को छोड़ तो देते हैं, मगर ये तलाक आमिर को बहुत महंगा पड़ता है। जानकारों के मुताबिक आमिर को रीना को तकरीबन 50 करोड़ रुपए एलुमनाई के तौर पर देने पड़े थे। आमिर और रीना का तलाक 2002 में हुआ था और इसे उस वक्त का सबसे महंगा तलाक माना गया। ये बात और है कि जिस किरण के लिए आमिर और रीना का ये महंगा तलाक हुआ, उस किरण के साथ भी आमिर का रिश्ता लंबे समय तक नहीं टिक पाया। आमिर खान के इस not so perfect love story पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में बताइए और बॉलीवुड की खबरों के लिए बने रहिए Jansatta के साथ। नमस्कार।